नमस्कार मैक रोतेगरी और आप देख रहे एएचन नीव्स यूपी के गुंडे इतने बेखौफ हो गए हैं कि SDM मतुरा के घर पर आकर धमकी देने लगे हैं कि निप्ता देंगे तुमको ये काफी जादा खतर नाख है आई ये सुनते हैं मतुरा के डिप्टी कलेक्टर राजी उपा ध्याय की जबानी कैसे उनके घर के बाहर चार राइफल और पिस्टल लेकर फॉर्चूनर से उनको धमकाने पहुंचे बदमास शेहर की सबसे सुरक्षित कॉलनी मानी जाती है अफिसर्स कॉलनी अगर यहां फॉर्चूनर गाड़ी में हत्यार बंद गुंडे एसजीम के घर पर आकर धमकी दे की बीएम का ज़्यादा कहना माना तो निप्टा देंगे तो स्तोच ये कानूं का कितना डर बचा है गुंडों में उसके बाहर एक फॉर्चूनर गाड़ी लुकी उसमें चार आदमी 315 बोर की राइफल लिये हुए सवार थे सफेद अगोचे का धाटा बादे हुए थे इसके अत्रिक्त ड्राइवर जो था वो रिवार्वर या फिस्कल लगाए था वो भी धाटा बादे था हूं में घर पर 9 बजे अपने सरकारी आवाज पर पोच गया था उन्होंने हूंगाड को बुलाया पूछा जिप्ति करेक्टर राजी उपद जया है यही रहता है तो हूंगाड उन्हें सौवाए ग्रूप से कहा यही रहते हैं तो नोंने कहा यह बहुत सरकारी जमीनों से अबेकम के हकबा रहा है गिरवा रहा है इसका समय पूरा हो गया है इसका हम काम तमाम कर देंगे यह कह करके वो हार्चुनर गाली उप्रसी निदेशक के मधुरा के कच्चे रास्ते की ओर ले करके यह मुला की तरफ चले गए जब तक मैं निकला तब तक वो जा चुके थे मैंने समपूर वस्तिती के सम्मन्द में आदर्णी जिलादिकारी महोदे को रात्री में ही पत्र लिख दिया है जिसकी प्रती फरिच पुलिशादीक्षक महोदे मधुरा को वेजी गई है जिलादिकारी महोदे ने कहا है कि आपको आज गनर उत्रम्ठ गरादीया जाएगा सुरक्षा का विशे है में सरकारी जमीनों से अतिक्रमर हो चाहे मथुरा में अतिक्रमर हो चाहे मथुरा बंदावन बिएकास प्रादिकार कि भूमियों पर किये गए इतवाम कब्जे हो गिराम सबाद संपत्ति पर कब्जे हो पिछले एग पर्स चार माह के कारिकाल में मैंने सबाम कब्जे जिला मैंस्टेट महोदय के आदेशा नमसार हटवाए हैं भू माप्याओं के दर्द हो रहा है तरकल बल रही है वो सकता है ये और लोग है जिन्हों ने आपको धंकी दिये ये देखे नहीं जा सके मेरे हाँ कोई CCTV कैमरा भी नहीं है जिसमें फुकेज ले लेता होम गाड के पास एंड्रोइड मोबाईल भी नहीं थे तो वो फोटो ले ले लेते गाली का दंबर आ जाता सिस्टेम के लापरवाही से किसानों की फसल बरबाद जरांदा प्रक्षन के पांडेपूर पंचायत के डीवी गाओं के उत्तर दिशा कमला चौक मुख्य मार्ग के मद्धे सापित पुल को बंद कर दिया गया है जिसको लेकर ग्रामीनों ने आंसल धारी को ग्यापन भी आपको बता दे ग्रामीनों का कहना है कि डीवी गाओं के उत्तर दिशा में नहरेव बस्ती पानी लगने से धान की खेती बरबाद हो चुकी है कुछ लगे धान की फसल को बचाने के लिए ग्रामीन महेश तिवारी, रमाकान तिवारी, महादेव सिंग, अमरनात तिवारी क अलावे दरजुनों ने अंचलधारी को अनुरोद किया है कि जामपुल को जल से जल खुलवाया जाए, अगर ऐसा नहीं होता है तो पसल के साथ साथ पानी घर में भी घुश सकता है, जिसे सभी ग्रामीनों को काफी दिक्कत आ सकती है क्या मांगे हैं आप सरकाल से हमारी समस्या आप देख रहे हैं यही समस्या है कि प्रतेक साथ हमारे गाओं का धान का गेहूं का फसल बरबाद हो जाता है यह इसका में कारण है जब से यह पुलिया बना दो हाजार साथ में बना था उसी समय हम लोगों ने इसका बिरोध किय लेकिन विरोध करने के बाद देखा गया कि यहां मार काट हो सकता है तो हम लोग परसाशन के पास गए और परसाशन हम लोग को यह अस्वाशन दिया कि इस पूल को साड़े तीन फुट बीच में जोड दिया जाए यहीं वो लोग हम लोग को अनुस्वाशन दिये और बाद में कोई लिखित भी मिला तो किसी ने कहां रख दिया वो गड़ गड़ हो गड़ सब्सक्राइब कि पूल से बहुत ज़्यादा छोती हमने के आज 15 साल से हो रहर वाद एसे पूल बंद करा देखा जा अब बंद करा के पानी के निकासी के अगला स्टेप कहीं देखा जाओ जाओ जो पानी निकासी देखो परचाराउट महेश्टी वैरी ग्राम दीवू चाहां पड़ी है आप लोगों को देखिए सबसे बड़ी समस्या हमारे गाउं में बारिस के पानी तबाही मचा चुका है इससा सबसे पहले कारण है कि यह पूलिया नहीं था तो इसे पार करके पानी जादा था लेकिन पू परचारोफां और स्वेश्क के लिए बात की दीकासी नहीं है हम समझते हैं लग है यह लम संदस्य टस साल से उपर से हम फिर प्रसानिया जहल रहे हैं इसी में ये पार समय और इसीमें करोणा का परिसानिया है इस शारे पैसे लगभग यहां के किसान भूख मरी से मरने की कागार पर गोरिया कोठी प्रखंड के प्रखंड विकास पतल दिकारी रगुवी प्रसाद ने जानकारी देते वह ये बताया महराज गंज SDM गोरिया कोठी अंचला दिकारी विकास कुमार के साथ गोरिया कोठी थाना परिसर में बैठक किया उसके बाद SDM अंजीत कुमार ने सभी जगों कर जायदा देते वे गोरिया कोठी के पाच पंचायतों में माइकिंग करवा कर लोगों को जानकारी देते वे सुरक्षित पर रखने की ववस्ता की जाए बई अंचल अधिकारी विकास कुमार ने ये भी बताये कि हमारे यहां नाव नहीं होने के कारण दूसरे जगों से नाव की ववस्ता की जा रही है क्योंकि बार का पानी गोरिया कोटी में कभी भी आ सकता है